जब भी आप अपने bsnl की इंटरनेट को ऑन करते हो तो आपको ई देखने के लिए मिल जाता है। अगर ये प्रॉब्लम आपके साथ भी हो रहा है तो इस video में लास्ट तक बने रहना। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि bsnl की ई प्रॉब्लम को कैसे आपको परमानेंटली सॉल्व करके 4G में कन्वर्ट करना है और आपको 4G data use करना है। दोस्तों वीडियो काफ़ी इंफॉर्मेटिव है, आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस video में एंड तक बने रहना। इस video में आपको कंप्लीट सोल्यूशन मिल जाएगा, तो कृपया आप वीडियो को एंड तक वॉच करिए। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए इस वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं। दोस्तों अपने bsnl की E Network Problem को परमानेंटली ठीक करने के लिए अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कीजिए। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको दिख जाएगा SIM cards and mobile networks का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा डाटा रोमिंग का, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको डाटा रोमिंग पर क्लिक करना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा नेबर पर सिलेक्टेड, तो ऑलवेज पर सिलेक्ट कीजिए। Then उसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद अपने bsnl सिम के ऑप्शन पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप का ऑप्शन, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिख जाएगा ऑलरेडी 4G पर सिलेक्टेड, तो आपको 2G पर सिलेक्ट करना है। Then उसके बाद आपको फिर से प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर क्लिक करना है और यहाँ पर 4G पर सिलेक्ट कर देना है। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स पर आना है। Then उसके बाद आपको दिख जाएगा नीचे की तरफ दो ऑप्शन, प्लस के आइकन के साथ न्यू apn लिखा हुआ। Then उसके राइट साइड में आपको रीसेट का एक ऑप्शन दिख जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने apn को रीसेट करना है और उसके बाद प्लस के आइकन पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको लेके आ जाएगा एडिट एक्सेस पॉइंट पर। तो यहाँ पर मैं जैसे ही वैल्यूज बताऊंगा सेम टू सेम आपको कॉपी करना है, कोई भी मिस्टेक नहीं करना है। सबसे पहले आपको नेम पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है बी कैपिटल लेटर में S N L small letter में एक स्पेस लगाना है। फिर आपको लिखना है आई कैपिटल लेटर में N T E R N E T small letter में और एक स्पेस लगा के आपको यहाँ पर लिखना है पी कैपिटल लेटर में L U S small letter में। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है bsnl internet plus, तो सेम टू सेम आपको यहाँ पर लिखना है। Then उसके बाद ओके कर दीजिए। सेकंड पर आपको दिख जाएगा apn का ऑप्शन, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। टैप करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है BSNLNET, सभी एक साथ और स्मॉल लेटर में bsnl net लिखना है। Then उसके बाद ओके कर दीजिए। Proxy not set, port not set रहने दीजिए। यूजर नेम पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है एस कैपिटल लेटर में P double E D small letter में बी कैपिटल लेटर में और टी स्मॉल लेटर में एक साथ लिखना है। Then उसके बाद एक डॉट लगा देना है। फिर आपको लिखना है आई कैपिटल लेटर में N T E R N E T small letter में और आपको यहाँ पर पी कैपिटल लेटर में L U S small letter में। ये लिखने के बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है speed bot dot internet plus, same to same आपको कॉपी करना है। Then उसके बाद आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद पासवर्ड not set server पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है W W W dot B S N L dot C O dot I N. जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है सभी स्मॉल लेटर में B S N L dot co dot in, ठीक है। तो सेम टू सेम लिख के ओके कर देना है। Then उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है। आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा ऑथेंटिकेशन टाइप का, तो इसके ऊपर टैप कीजिए। पेप और चैप 4 नंबर वाला ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। apn टाइप पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको स्मॉल लेटर में D E F A U L T default लिखना है। Then उसके बाद ओके कर दीजिए।
आपको apn प्रोटोकॉल पर क्लिक करना है, I P V four slash I P V six select कीजिए, A P N roaming protocol same I P V four slash I P V six. हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आता है वी आर आर, तो इसके ऊपर टैप कीजिए, अनस्पेसिफाइड को अनटिक कीजिए और उसके बाद आपको एल टी ई से लेके जी पी आर एस तक सिलेक्ट कर देना है। ये सारे वी आर आर अगर आपके फ़ोन पर सपोर्ट नहीं कर रहा है तो आपको सिंगल एल टी ई को सिलेक्ट करना है या फिर अनस्पेसिफाइड को। Then उसके बाद ओके कर दीजिए, मोर के ऑप्शन पर टैप कीजिए, इसको सेव कीजिए। सेव करने के बाद आप देख सकते हो हमारा जो न्यू apn है वो सबसे ऊपर आ चुका है, तो यहाँ पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रिबूट करना और उसके बाद आप अपने डाटा को ऑन करना और फिर देखना कि आपका जो E Network Problem है वो परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा और डायरेक्ट फोर जी में कन्वर्ट होगा और साथ ही साथ आपका जो नेटवर्क स्पीड है वो पहले के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों इसी तरह से आप सॉल्व कर सकते हो अपने bsnl की E Network Problem को। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर न्यू हो इसी रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।